तो वहीं यूक्रेन और रूस में लंबे समय से चल रहे विवाद के चलते दोनों देशों के बीच युद्ध के हालात बनते हुए नजर आ रहे हैं, जिसको लेकर इंदौर के कुछ परिवारों ने यूक्रेन पढ़ाई के लिए गए अपने बच्चों की सुरक्षा को लेकर सांसद से गुहार लगाई है। दरअसल इंदौर के भी कई बच्चे मेडिकल की पढ़ाई करने के लिए पिछले कुछ वर्षों से यूक्रेन में हैं। युद्ध की स्थिति निर्मित होने के बाद अब इन छात्रों के परिजन अपने बच्चों की सुरक्षा को लेकर चिंतित हैं। देखिए ये खास रिपोर्ट। रूस कभी भी यूक्रेन पर हमला कर सकता है। पश्चिमी देश हालात को संभालने की कोशिशों में लगे हुए हैं और इस बीच केंद्र सरकार ने भारतीयों को यूक्रेन छोड़ने के लिए कहा। यूक्रेन की राजधानी कीव में भारतीय दूतावास ने भारतीय छात्रों से कहा है कि यदि उनका यूक्रेन में रहना जरूरी नहीं है तो वे अस्थायी रूप से यूक्रेन छोड़ दें। भारतीय नागरिकों को यह भी सलाह दी गई है कि वे यूक्रेन की गैर जरूरी यात्रा न करें और यूक्रेन में भी इधर-उधर जाने से बचें। वैसे तो यूक्रेन में पिछले कई दिनों से हालात असामान्य हैं, लेकिन केंद्र सरकार की इस चेतावनी के बाद उन परिवारों में चिंता बढ़ चुकी है जिनके बच्चे पढ़ाई के लिए यूक्रेन गए हुए हैं। इनमें इंदौर के भी कई परिवार शामिल हैं। देवी अहिल्या कला एवं वाणिज्य महाविद्यालय के प्रोफेसर डॉक्टर अखिलेश राव के पुत्र प्रणय राव पिछले चार वर्षों से यूक्रेन की टर्नोपिल यूनिवर्सिटी में मेडिकल की पढ़ाई कर रहे हैं। युद्ध के हालात निर्मित होने के बाद डॉक्टर अखिलेश और उनकी पत्नी अपने बेटे की सुरक्षा को लेकर चिंतित हैं। डॉक्टर अखिलेश ने सांसद शंकर लालवानी से संपर्क किया और उन्होंने सांसद के माध्यम से केंद्र सरकार से बच्चों की सुरक्षा को लेकर गुहार भी लगाई।
चिंता, ढेर सारी चिंताएं हैं और परिवार में भी जब जब से ये माहौल चल रहा है, मेरी पत्नी का भी आज सुबह फ़ोन आया रोते हुए कि आपको क्या लग रहा है, क्या करना चाहिए। तो उनका मैं भी बात करता हूँ। फिर मैं घर गया, उनको जैसे सांत्वना दी, वो भी लेक्चरर हैं, वो स्कूल गई। मैं यहाँ के मैं, मैं पत्रकारों मीडिया से भी मैंने अपना आग्रह किया कि आप क्या कुछ कर सकते हैं। अभी तक कोई वहाँ पे है नहीं, तो वहाँ की स्थितियाँ बहुत दयनीय हैं। जैसे हम वीडियोस देख रहे हैं और अखबार में देख रहे हैं, कभी भी युद्ध चल सकता है। तो एक पिता होने के नाते मेरी चिंता बहुत वाजिब है, बहुत चिंता करता हूँ। मैं अपेक्षा करता हूँ आप सभी प्रबुद्ध पत्रकारों से और सरकार से भी आग्रह करूँगा किसी तरीके से उन बच्चों की कोई ऐसी हमें इन्फॉर्मेशन दे जिससे हम संतुष्ट हो सकें, हमारे बच्चे वहाँ पर सुरक्षित हैं।
जी।
क्योंकि सारी की सारी कार्रवाई करने के बाद वहाँ गया है, चार साल उसकी पढ़ाई के हो चुके हैं और वो एम बी बी एस की पढ़ाई कर रहा है, जो कि यूक्रेन की राजधानी कीव से डेढ़ सौ दो सौ किलोमीटर पर स्थित है टर्नोपिल स्टेट यूनिवर्सिटी है मेडिकल की, वहाँ मेरा बच्चा अध्ययन कर रहा है प्रणय राव। और इंदौर सराउंड आसपास के लगभग वहाँ से बीस से पच्चीस बच्चे भी पढ़ाई कर रहे हैं, जिनमें बेटमा है, देपालपुर है, सागौर कुटी है, ग्रामीण क्षेत्रों के बच्चे वहाँ पर पढ़ाई कर रहे हैं। और मैं बहुत चिंतित हूँ क्योंकि दोनों महाशक्तियों का युद्ध हो रहा है। ये हम, हम सब चाहते हैं कि वसुधैव कुटुम्बकम के हम पक्षधर हैं और विश्व शांति होनी चाहिए, हम शांति के पक्षधर हैं। पर एक पिता होने के नाते मैं चिंता ये वाजिब है कि मेरा बच्चा सुरक्षित रहे वहाँ पर। और मैं बहुत
आपने सांसद से भी गुहार लगाई?
मैं माननीय सांसद जी से भी मेरी फ़ोन पे बात हुई और उन्हें मैंने अपने बेटे के फ़ोटो भी उन्होंने बड़ा सहृदयता पूर्वक मेरे से बातचीत करी और मुझे कहा कि कैसी स्थिति है। तो मैंने उन्हें बेटे का नंबर भी दिया है और उसकी जानकारी भी दी है और उन्होंने बड़े ये कहा कि मैं तत्काल विदेश मंत्री और गृह मंत्री से बात करके आपके सब बच्चे के और भारत के सारे बच्चों के संबंध में चिंता कर रहा हूँ। और भारत के लगभग 18 से 20 अच्छे बच्चे हैं जो टर्नोपिल यूनिवर्सिटी में हैं, मेडिकल की पढ़ाई, बीस हज़ार बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं वहाँ पर भारतवर्ष के, वो सब के सब मेडिकल की पढ़ाई में बहुत ज़्यादा है वहाँ पर।
बीस हज़ार।
देपालपुर के श्याम गोयल के पुत्र भी पिछले चार वर्षों से यूक्रेन में मेडिकल की पढ़ाई कर रहे हैं। श्याम गोयल के अनुसार जिस तरह लॉकडाउन में केंद्र सरकार ने हमारी मदद की थी, इस संकट की घड़ी में भी हमारी मदद करें।
नमस्कार दोस्तों, मैं श्याम गोयल, देपालपुर तहसील जिला इंदौर से आज सुबह अखबार की न्यूज़ पढ़ी और विगत चार पाँच दिनों से यही न्यूज़ मैं लगातार देख रहा हूँ कि यूक्रेन पर बहुत जल्द रूस हमला करने वाला है। मेरी चिंता लाजमी इसलिए है क्योंकि यूक्रेन में पिछले पाँच साल से मेरा बालक मेडिकल की पढ़ाई के लिए गया हुआ है और यह अंतिम वर्ष है उसकी पढ़ाई का। दोस्तों, कोरोना काल में भी इस परिस्थिति का सामना करना पड़ा था और हमारी चिंताएँ बहुत बढ़ बढ़ गई थी। तब भारत सरकार ने वंदे भारत मिशन के अंतर्गत हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री श्री मोदी जी एवं ज़िले के सांसद श्री लालवानी जी ने बहुत अच्छे तरीके से उन बच्चों को वापस भारत लाने का प्रबंध किया था। दोस्तों, पहला तो ये कि अगर ये युद्ध ना हो तो बहुत अच्छा, क्योंकि यह युद्ध निश्चित रूप से तृतीय विश्व युद्ध में परिवर्तित हो जाएगा और अगर ये युद्ध हुआ तो उसकी विभीषिका हम आने वाले कई सालों तक देखेंगे। मेरा परमपिता परमेश्वर से यही विनती निवेदन है कि यह युद्ध किसी भी तरह टल जाए और भारत सरकार से मेरा निवेदन है कि जो बच्चे लगभग बीस हज़ार के करीब यूक्रेन में अध्ययनरत है, उन्हें पुनः भारत लाने का उचित प्रबंध करे।
इस संबंध में जब सांसद शंकर लालवानी से चर्चा की गई तो उनका कहना था कि परिजनों के संपर्क करने के बाद विदेश मंत्री से चर्चा की गई है, केंद्र सरकार इस मसले पर गंभीर है।
देखिए, ये बात सही है कि वो यूक्रेन के जो हालात है उसको लेके हमारे इंदौर के अभिभावक है अपने बच्चों को लेके चिंतित हैं और उन्होंने संपर्क भी किया था। मैंने उनकी डिटेल विदेश मंत्रालय में भेजी है और माननीय विदेश मंत्री जी के मेल भी किया है और मुझे लगता है कि केंद्र सरकार इसमें संज्ञान लेगी और हमारे बच्चों का पूरा हिफाजत रखी जाएगी, उसके लिए प्रयास करेगी।
जानकारी के अनुसार यदि यूक्रेन में हालात और अधिक बिगड़ते हैं तो केंद्र सरकार भारतीयों को वहाँ से निकालने के लिए विशेष अभियान चला सकती है। Bureau report, MP news TV, Indore.